ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक सबसे सरल वशीकरण मंत्र प्रयोग के बारे में बता रही हूँ, जिसमें सिर्फ दो शब्द है और वह दो शब्द बोलने से किसी भी मनचाहे स्त्री या पुरुष का तुरंत सटीक और शक्तिशाली वशीकरण हो जाता है। हमारे बहुत सारे दर्शक लगातार पूछते रहते हैं कि वशीकरण का सबसे सरल और आसान तरीका बताइए, जिसका प्रयोग करके हम पल भर में या चुटकी में हमारे पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका या अन्य किसी का भी चाहते स्त्री या पुरुष को वश करके उनका प्यार जीतने में सफल हो जाएंगे। इसलिए आज इस वीडियो में मैंने आपको एक सबसे सरल और आसान वशीकरण मंत्र के बारे में बताया है, जिसका प्रयोग सिर्फ एक बार करने से इच्छित स्त्री या पुरुष साधक के बहुत ताकतवर यानी कि Very Strong Vashikaran के प्रभाव में आ जाता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। अब मैं आपको इस वशीकरण मंत्र के विधि के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। इस मंत्र का प्रयोग आप किसी भी दिन मध्य रात्रि के बाद कर सकते हो और आपको रात को खुले आसमान के नीचे यानी कि नाइट स्काई के नीचे बैठकर उस मनचाहे स्त्री या पुरुष के बारे में एक बार सोचना है, यानी कि उसका मानसिक चित्र अपने दिमाग में एक बार लाना है और फिर इस मंत्र का लगातार 1200 बार जाप करना है। यह संख्या आपको ज़्यादा लग रही होगी, लेकिन मंत्र सिर्फ दो शब्दों का है। अब मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। Om Akarshaya. फिर से सुनिए, Om Akarshaya.
मंत्र जाप के लिए आप रुद्राक्ष या अन्य किसी भी माला का इस्तेमाल कर सकते हो। यह वशीकरण मंत्र प्रयोग दिखने में अत्यंत सरल और आसान है, लेकिन यह बहुत ही शक्तिशाली वशीकरण मंत्र प्रयोग है, क्योंकि जब साधक इसका प्रबल इच्छा शक्ति, एकाग्रता और पूरे आत्मविश्वास के साथ जाप करता है तो उसके शरीर में से एक बहुत शक्तिशाली आकर्षण शक्ति या ऊर्जा, जिसे अंग्रेजी में most powerful attraction energy या vibrations कहते हैं, वह निकलने लगते हैं, जिसमें मनचाहे स्त्री या पुरुष का प्रचंड वशीकरण हो जाता है। इस वीडियो का अंग्रेजी आर्टिकल आप हमारी साइट Prophet666.com पर देख सकते हो। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।